नमस्कार, मैं सुनील आप सभी का स्वागत करता हूं। स्वागत है आप सभी का Post Match Update में। कैनबेरा में यहाँ पर पहला T20 मुकाबला भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया के बीच। ऑस्ट्रेलिया ने यहाँ पर पहले टॉस जीतकर फील्डिंग करने का निर्णय लिया और बल्लेबाजी के लिए यहाँ पर न्योता दिया भारत को। भारतीय पारी यहाँ पर एक सौ इकसठ रन बनाए सात विकेट के नुकसान पर 20 ओवर पर, जहां पर काफ़ी अच्छी पारी खेली K L Rahul ने, उन्होंने इक्यावन रन बनाए। तो वहीं पर हरफन मौला खिलाड़ी Ravindra Jadeja चौवालीस रन बनाए। उसके बाद संजू सैमसन ने यहाँ पर तेईस रन बनाए और एक सौ बासठ रनों का लक्ष्य रखा यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया के सामने। ऑस्ट्रेलिया पारी यहाँ पर काफ़ी अच्छी रही। आर्चे शॉट और एरन फिंच की दोनों ने सलामी जोड़ी ने यहाँ पर छप्पन रनों का योगदान दिया पहले विकेट के लिए। तो वहीं पर इस मैच में एक ट्विस्ट देखने को मिला। पहले इनिंग्स के बाद यहाँ पर जस्टिन लेंगर एरन फिंच पर मैच रेफरी के साथ गुफ्तगू कर रहे थे। जस्टिन लेंगर यहाँ पर थोड़े से नाखुश थे क्योंकि वर्ल्ड क्रिकेट में यह पहली बार हुआ कि किसी एक खिलाड़ी के रूप में सब्स्टिट्यूट प्लेयर यहाँ पर आके फील्डिंग भी करे और गेंदबाजी भी करने का मौका मिला। यस, पहले हमें देखा जाता था कि सब्स्टिट्यूट फील्डर आते थे और वो खाली फील्डिंग करते थे, मगर इस बार आईसीसी ने नियमों को बदल दिया है और सब्स्टिट्यूट अगर कोई प्लेयर अनफिट हो, अगर उनकी मेडिकल जांच हो, अगर डॉक्टर बोले कि वह अनफिट है तो जो सब्स्टिट्यूट प्लेयर है वो आकर गेंदबाजी भी कर सकता है और बल्लेबाजी भी कर सकता है। यस, और इसका बहुत ही बड़ा फायदा मिला भारतीय टीम को, जहां पर एक समय लग रहा था कि एक सौ बासठ यहाँ पर छोटा टोटल होगा कैनबेरा में, क्योंकि कैनबेरा की पिच यहाँ पर काफ़ी अच्छी है बल्लेबाजी के लिए। आर्चे शॉट और एरन फिंच यहाँ पर काफ़ी अच्छी तरीके से खेल रहे थे, मगर युजवेंद्र चहल जिस प्रकार से गेंदबाजी करने के लिए आए और आते ही उन्होंने एरन फिंच को चलता किया। उसके बाद स्टेफी स्मिथ भी चलते बने। तो वहीं पर अगर हम गेंदबाजी की बात करें तो T Natarajan the yorker king कहे जाने वाले खिलाड़ी ने काफ़ी अच्छी गेंदबाजी की। उन्होंने चार ओवर पर तीस रन देकर तीन विकेट लिए। तो वहीं पर डी चाहर ने भी चार ओवर पर उनतीस रन देकर एक विकेट लिए। तो वहीं पर सब्स्टिट्यूट खिलाड़ी युजवेंद्र चहल ने चार ओवर पर पच्चीस रन देकर तीन महत्वपूर्ण विकेट लेने में अर्जित रहे। तो वहीं पर इस प्रकार मैन ऑफ the match से नवाजा गया युजवेंद्र चहल को। तो वहीं पर अगर हम बल्लेबाजी की बात करें तो आर्चे शॉट एक तरफ से पारी को यहाँ पर संभाले रखा था, उन्होंने चौंतीस रन किए। तो वहीं पर एरन फिंच ने पैंतीस रन बनाए और अंत में यहाँ पर भारत को ग्यारह रनों से जीत करने को हासिल हो पाई। अब देखना है कि भारतीय टीम दूसरा मुकाबला रविवार को कैसे खेलेगी ऑस्ट्रेलिया के सामने। तब तक के लिए मैं सुनील इजाजत चाहता हूँ। धन्यवाद, thank you, bye bye.